हेलो एस्टुडेंट्स नमस्कार आज हम यूनिकनेस आफ इनवर्स के बारे में जानेंगे कि यदि किसी स्क्वेर मैट्रिक्स का इनवर्स एक्जिस्ट करता है तो वो सिर्फ एक और एक ही इनवर्स होगा दो इनवर्स नहीं हो सकता है तो इनवर्स ऑफ एस्क्वेर मैट्रिक्स इफ एक्जिस्ट इज यूनिक यूनिक करने का मतलब सिर्फ और सिर्फ एक ही इनवर्स एक्जिस्ट करेगा दो इनवर्स एक्जिस्ट नहीं कर सकता लेकिन स्टुरेंट्स हम पहले आज क्या करते हैं यू एफोज के बारे में जान आपको बताएंगे कि इसका value कैसे calculate किया जाता है तो students golden ratio को golden ratio defined कैसे किया जाता है तो माले यह कोई line है इसको दो part में divide किया एक longer part होगा एक shorter part होगा तो longer part divided by shorter part a by b is equal to तो क्या होना चाहिए a plus b divided by a और इसको हम लोग 5 से denote करते हैं और यही क्या है golden ratio है तो इस 5 का value कैसे calculate होगा तो 5 का value calculate होगा हम यहां से इसको solve करना शुरू करेगे तो a plus b by a is equal to 5 है इसका मतलब है कि यह 1 plus b by a लिख सकते हैं is equal to 5 और a by b क्या है 5 है तो b by a क्या होजाएगा 1 by 5 होजाएगा 1 upon 5 is equal to 5 और फिर इसको जब solve करेंगे तो यह एक quadratic equation हमें मिलेगा तो यह होजाएगा 5 lcm 5 plus 1 is equal to 5 अब उसको उस तरफ ले जाएगे तो quadratic equation बन जाएगा तो 5 plus 1 is equal to क्या होजाएगा 5 square अब इसको आप solve कर सकते हैं quadratic formula लगा के आसानी से यह solve हो जाएगा तो a x square plus b x plus c से compare केजिए तो a is equal to यहाँ पे 1 है b is equal to minus 1 है और c is equal to minus 1 है और फिर आप इस formula में रखेंगे 5 is equal to minus b plus minus b square minus 4 is c by twice a तो जब इस formula में रखेंगे तो यह minus of minus 1 plus minus क्या हो जाएगा minus 1 का square plus 4 into 1 into minus 1 divided by 2 into 1 आएगा और फिर solve करने के बाद आप देखेंगे कि 5 is equal to 1.618 आएगा तो इस तरीके से आप golden ratio का value हम calculate करते हैं और golden ratio के बादे में बहुत हम बता चुके हैं आप मेरा वीडियो यह दी regular देखते हैं तो इसके बादे में आपको काफी जानकारी हो गई होगी होगी तो uniqueness of inverse क्या है inverse of square matrix if it exists is unique means square matrix का सिर्फ एक और एक ही inverse exist करेगा तो इसको proof करना है proof let a is a matrix b a matrix of order m हम इसको क्या करते हैं contradiction method apply करते हैं हमाल लेते हैं एक नहीं दो inverse exist कर रहा है और बाद में proof कर देएं कि दोनों same हैं तो if possible if possible let two inverse two inverses b and c of a exist हमाल लेते हैं कि दो inverse exist कर रहा है two inverses b and c of a exist that means we have to prove that we have to prove that to be equal to c दोनों same है तो proof हो जाएगा कि वो unique है तो इसके लिए हम पहले बता चुके हैं कि यदि इन्वर्स एक्जिस्ट करता है बी ए का inverse है तो क्या होना चाहिए if b is the inverse of a then हम यह condition पिछले वीडियो में बता चुके हैं ab is equal to ba is equal to क्या होना चाहिए identity matrix के equal होना चाहिए ab is equal to ba is equal to i होना चाहिए a और b square matrix है b a का यदि inverse है तो क्या होगा b multiplied by a और a multiplied by b is equal to identity matrix of same order जो a और b का order होगा वही identity matrix का order होगा उसी तरह हमने c को भी माना है इसको one मान लेजे फिर if c is the inverse of a then ac is equal to ca is equal to i होना चाहिए यह number two है now अब क्या करना है b is equal to c प्रूफ करना है तो b लेके चलते हैं b को हम लोग क्या लिख सकते हैं b multiplied by identity matrix identity matrix लिख सकते हैं और b is equal to b multiplied by identity matrix इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं b और i को यहां से हम लोग क्या ले सकते हैं ac ले सकते हैं या c ले सकते हैं तो ac ले लेते हैं ac i को हम लोग क्या ले लिए ac ले लिए from two अब यहां पर हम लोग क्या करेंगे B और A को एक साथ multiply करेंगे और C को अलग कर देंगे तो commutative law for multiplication हम लोग apply कर सकते हैं और B यह क्या है? I है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या? यहाँ पर लिख दिजे I C from 1 और I C को हम लोग क्या लिख सकते हैं? C लिख सकते हैं तो proof हो गया B is equal to C तो यही क्या है? uniqueness of inverse है कि सिर्फ एक और एक inverse ही exist कर सकता है यदि किसी square matrix का inverse है तो तो इसको कैसे अब लोग proof कर लिए? कि माल लिए कि B और C दो inverse है तो AB is equal to BA is equal to Y फिर AC is equal to CA is equal to I यानि कि identity matrix फिर B लेके चले B को हम लोग B into identity matrix लिख सकते हैं फिर I को AC लिख दिए और फिर BA को हम लोग I लिख दिए और IC is equal to C कि प्रूफ हो गया तो एक दूसरा थोरम है वह हम लोग अब देखते हैं एक और फोरम है यहां पर लोग प्रूफ कैसे करते हैं तो प्रूफ करते हैं लोग प्रूफ फ्रोम देफिनीशन अफ इनवर्स अफ मैट्रिक्स क्या होना चाहिए फ्रोम देफिनीशन अफ इनवर्स अफ मैट्रिक्स क्या होना चाहिए a b multiplied by a b inverse is equal to i यह तो condition है inverse यदि exist कर रहा है तो क्या होना चाहिए a b is equal to i या b a is equal to i होना चाहिए तो यदि inverse exist कर तो यहाँ पर b और a एक दूसरे का क्या है inverse है तो इस definition से हम यह भी लिख सकते है a और b यदि invertible matrix है तो उसको उसका multiplication उसका product क्या होगा वो भी invertible होगा तो invertible है तो क्या होगा a b multiplied by a b inverse is equal to i होगा फिर हम क्या करते है प्री multiplied by a inverse प्री multiply प्री multiply बोथ साइड्स बाई a inverse a inverse से आप दोनों तरफ multiply करें तो जब आप multiply करेंगे तो a inverse a b into a b inverse is equal to क्या होगा a inverse i अब यहां से यहां से हम a inverse और a को एक साथ कर दें a inverse a b और यह a b inverse है पहले से तो क्या हो जाएगा a inverse equal to a inverse i होगा और a inverse a a और multiplication of a और a inverse क्या होता है i होता है तो यहां पे आजाएगा आपका i b a inverse a को क्या लिख देंगे a inverse a क्या होगा i होगा तो i b और फिर यह हो जाएगा a b inverse is equal to a inverse i अब i b क्या होगा i b को अम लोग भी लिख सकते हैं यह होगा b a b inverse is equal to a inverse i को अब a inverse लिख सकते हैं अब फिर से multiply करेंगे b inverse से pre multiply तो pre multiply pre multiply both sides by b inverse b inverse से multiply किजिए तो यह हो जागा b inverse b और यह हो गया a b inverse और यहां पर आपको मिलेगा b inverse multiplied by a inverse तो b inverse b फिर से क्या होगा b inverse b is equal to i तो इसको अब लिख सकते हैं i a b inverse is equal to b inverse a inverse और i a b inverse क्या हो जाएगा a b inverse तो यहां से आप कह सकते हैं कि a b inverse is equal to b inverse a inverse तो students हमने इस थरम को यहां पर प्रूफ कर दिया आज के लिए इतना ही है यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब जरूर कीजिए थैक्यो